Hello friends, welcome to the Impetus Academy. I hope आप सभी अच्छे होंगे, पढ़ाई कर रहे होंगे, घर पर सेफ होंगे। देखिए आज के इस लेसन में हम लोग सोल्व करेंगे एमबी पब्लिकेशन के बुक से सीपीओ के पीटी के क्वेश्चंस को। ठीक, यहाँ लिखा गया है सोल्व पेपर 2018, it means ये सेशन 2018 का है, लेकिन एग्जाम जो कंडक्ट हुआ है वो हुआ है 2019 में। ठीक, तो ये सीपीओ 2019 के क्वेश्चंस हैं, सेशन आपका है 2018। तो आज हम लोग एमबी पब्लिकेशन के बुक से सेट नंबर 12 करेंगे। इसके पहले जो है हम लोगों ने ऑलरेडी बहुत सारे लेसन्स कवर कर लिए हैं, जैसे कि एमबी पब्लिकेशन के बुक से हम लोगों ने 2016 के क्वेश्चंस को सोल्व कर लिया है सारे, चाहे वो पीटी क्वेश्चंस हो या फिर मेंस के क्वेश्चंस हो। ठीक, C G, C G L, C H S L, C P O, stenographer. ठीक, और अभी हम लोग कर रहे हैं 2019 के क्वेश्चंस को। ये सेट नंबर 12 है। इसके बाद वाले चैप्टर्स भी जो मेंस के चैप्टर्स हैं, पीटी के चैप्टर्स हैं, सारे हो गए हैं। इसमें जो है टोटल 40 सेट्स हैं। अब रिमेनिंग जो रह जाएगा वो रह जाएगा 6 लेसन्स। ठीक, यानी कि आज के लेसन के बाद जो है 6 लेसन रिमेनिंग है, 34 लेसन सॉल्यूशन हो चुके हैं। तो आप लोग जाकर प्लेलिस्ट में the impetus academy के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाएंगे, वहाँ पे आपको मिलेगा MB book solution 2016, MB book solution 2019, वहाँ पे आपको सारे लेसन्स मिल जाएंगे। ठीक, और इसके अलावा जो है हम लोगों ने सीएचएसएल 2021 में जो आपका एक अप्रैल 2021 में एग्जाम होने वाला है सीएचएसएल का, ठीक, तो इसके लिए भी एक अलग से प्लेलिस्ट बना दिया गया है, उसमें भी लेसन्स ऐड की करते जा रहे हैं हम, डेली आपको लेसन मिल रहा है, तो आप वहां पर भी लेसन्स को जाकर देख सकते हैं। चलिए तो फिर शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या है, सेट नंबर 12 से। देखिए, select the antonym of the given word. यहाँ पे आपको जो है एंटोनिम बताना है, यानी कि विपरीत शब्द। एंटोनिम मतलब क्या होता है, विपरीत। अब इसका जो है एंटोनिम क्या होगा, डायरिनियल का। देखिए इसका मतलब होता है दिनचर, यानी कि कोई ऐसा जीव या प्राणी जो अपना काम जो है वो दिन में करता है, ठीक, दिन में। तो अब हमारे पास जो है ऑप्शंस क्या क्या हैं वो देख लेते हैं। ऑप्शन ए आपका है एनुअल यानी कि वार्षिक, नॉक्टर्नल यानी कि जो अपना काम रात में करता है, तो ये एक दूसरे का विपरीत हो गया, एक जो है दिन में करता है और एक जो है रात में करता है, तो ये दोनों एक दूसरे के विपरीत हो गया। राइट आंसर यहाँ पे हमारा ऑप्शन बी हो जाएगा। बाकी ऑप्शन है ओकेजनल यानी कि कभी कभार, इरेगुलर यानी कि अनियमित रूप से। क्वेश्चन नंबर 2, यहाँ पे देखिए फिर से आपको एंटोनिम बताना है अपॉलिंग का। इसका मतलब क्या होता है, डरावना। क्या होता है, डरावना। ये एसएससी में बहुत बार पूछा गया है, तो आप लोग अच्छे से याद कर लीजिएगा। और जिनका भी सीपीओ का एग्जाम चल रहा है, आज से शुरू हुआ है, ठीक, तो आप सभी को ऑल the best, exam को अच्छे से दीजिएगा। आप अगर हमारे साथ जुड़े हुए हैं रेगुलर, तो 2016 के आपने क्वेश्चंस देखे हैं, 2019 के भी क्वेश्चंस हम लोगों ने बहुत सारे सोल्व किए हैं, तो I hope कि आप सभी को इन लेसन से थोड़ा फ़ायदा जरूर मिले, थोड़ा नहीं बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा देखने को मिलेगा। आप लोग जरूर कमेंट करिएगा एग्जाम देने के बाद। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 2 में हमारा अपॉलिंग है, इसका विपरीत बताना है आपको। अलार्मिंग मतलब क्या होता है, खतरनाक।
ब्लडलेस यानी कि रक्तहीन यानी कि बिना खून का, हॉरिबल यानी कि डरावना, अपीलिंग यानी कि आकर्षक। तो राइट आंसर यहाँ पे हमारा ऑप्शन डी हो जाएगा। देखिए ऑप्शन सी जो है आपका सिनोनिम हो गया, लेकिन हमें बताना है एंटोनिम, इसलिए अपीलिंग हमारा यहाँ पे राइट आंसर होगा। अपीलिंग मतलब होता है आकर्षक और एक है बहुत ही डरावना, भयावह, ठीक। तो यहाँ पे राइट आंसर डी है। क्वेश्चन नंबर थ्री पे आते हैं। यहाँ पे आपको fill in the blank choose करना है। War photographers use black and white pictures as a fill in the blank because they will shout and scream at you. Shout and scream यानी कि आपको वो डराएंगे, ठीक। You won't fill in the blank the black and white but you could walk past a colour picture, ठीक। अब देखिए अगर हम एक सेंटेंस को इस सेंटेंस को पढ़ेंगे तो यहाँ पर एक वर्ड यूज हुआ है वार, तो वार से रिलेट हम किन वर्ड्स को करेंगे? यहाँ पर हमारे पास जो वीपन ऑप्शन है, अगर हम इनके साथ जाएंगे, अगर इसे हम एलिमिनेट कर देते हैं ऑप्शन सी और ऑप्शन डी को, ठीक। तो वार से रिलेटेड जो वर्ड्स हमारे हैं वो वीपन हो गया, वीपन यानी कि जो सैनिक लोग यूज करते हैं, ठीक, मतलब वीपन उनका औजार हो गया, ठीक। अब यहाँ पर देखिए, अब वीपन या तो ऑप्शन ए या तो फिर ऑप्शन बी होगा। इसके बाद जो मिस और यहाँ पर लाइक, ये अब हम कैसे पढ़ेंगे, जब इस सेंटेंस को हम कंप्लीट पढ़ेंगे और इसका सेंस पढ़ेंगे, ठीक। War photographers use black and white pictures as a weapon, जो वार फोटोग्राफर्स होते हैं, जो फोटो क्लिक करते हैं वार का, वो black and white pictures use करते हैं वीपन के रूप में, because they will shout and scream, क्योंकि वो आपको डराएंगे, ठीक। You won't miss the black and white, आप जो है मिस नहीं करेंगे ब्लैक एंड व्हाइट को, but you could walk past a colour picture, यानी कि आप जो है ऐसा नहीं लगेगा कि हम जो है ब्लैक एंड व्हाइट, जो हम जैसे कि रंगीन टीवी आज हम लोग देखते हैं, कलरफुल टीवी, पहले ब्लैक एंड व्हाइट था, ठीक। तो आप इस तरह के चीज़ों को मिस नहीं करेंगे, लेकिन आप जो है कलर पिक्चर के रूप में उसे देख पाएंगे, ठीक। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन ए। क्वेश्चन फोर, यहाँ पे आपको जो है सिनोनिम बताना है इन्फ्यूज का। इन्फ्यूज मतलब क्या होता है, किसी चीज को बिठा लेना, जैसे कि मन में बैठ जाना, कोई चीज भर लेना अपने मन के अंदर, ठीक। ऑप्शंस देखते हैं तो फील मतलब महसूस करना, फील मतलब कि भरना, तो राइट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन बी है। इनरीच यानी कि समृद्ध होना, अप्लाई मतलब क्या होता है कि लागू करना, ठीक। राइट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन बी। क्वेश्चन फाइव, यहाँ पे आपको आइटम का अर्थ बताना है। फ्लैश इन द पैन, इसका मतलब क्या होता है? फ्लैश इन द पैन मतलब होता है कि वन that appears promising, यानी कि कोई ऐसा चीज जो प्रॉमिसिंग दिखता है लेकिन वह जो है ट्रस्टफुल नहीं होता है, मीन्स कि वो आपको डिसअपॉइंट करता है, ट्रस्टफुल नहीं होता है, ठीक। ऑप्शंस देखते हैं, gold discovered, eliminate, something that offers hope hope like a light in a tunnel, नहीं, होप तो हमें लगता है लेकिन वो बाद में जाके डिसअपॉइंटमेंट लिखता है। An early promise that fails to materialise, तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन सी, यानी कि कोई ऐसा प्रॉमिस जो पहले तो लगता है कि हमारे लिए अच्छा है लेकिन बाद में जो है वो उसे पूरा नहीं कर पाता है, ठीक। तो राइट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स, यहाँ पे आपको ग्रामेटिकल एरर को फाइंड आउट करना है। A newly released study has found that more people were injuring riding electric scooters than by riding bicycles.
ठीक। तो यहाँ पर जो एरर है वो है हमारा ऑप्शन सी में। हम लोगों ने जेरंड वाले रूल को पढ़ा है, ठीक। तो यहाँ पर दो वर्ब हमें साथ में देखने को मिलते हैं, ये वर्ब वन और ये वर्ब टू, ठीक। तो ये जो वर्ब है उस सेंटेंस के हिसाब से जो हमारा वर्ब यूज होगा उसे यूज करेंगे, चाहे वो सेंटेंस we one हो, we to हो, ठीक, we three हो। लेकिन उसके बाद जो ये हमारा वर्ब का सेकंड फॉर्म होता है ये अपने हमेशा फोर्थ फॉर्म में होता है, यानी कि I N G, यानी कि ये वाला जो वर्ब टू है ये अपने we four form में होगा, I N G form में। और ये जो है उस सेंटेंस जो जिस सेंस में रहेगा, अगर वो पास्ट में है तो पास्ट के फॉर्म में उस वर्ब को यूज करेंगे, और अगर वो प्रेजेंट में है तो प्रेजेंट में यूज करेंगे, ठीक। तो चूंकि हम पढ़ रहे हैं कि a newly released study has found that more people were, देखिए यहाँ पर मोर पीपल वेयर है, यानी कि बहुत सारे लोग जो है मरे थे, यानी कि ये पास्ट में दर्शा रहा है। तो इसके आगे आने वाला पार्ट भी जो वर्ब होगा वो पास्ट में होना चाहिए। तो यहाँ पर इंजरिंग की जगह क्या हो जाएगा, इंजर्ड हो जाएगा, ठीक, यानी कि एक तरह का सब वॉइस में भी है और उसके बाद आपका वर्ब का फोर्थ फॉर्म, ठीक। तो यहाँ पर देखिए ये आपका we to हो गया और ये अपना जेरंड फॉर्म यानी कि वर्ब का फोर्थ फॉर्म, तो एरर हो गया आपका ऑप्शन सी। इंजरिंग की जगह जो है हम इंजर्ड का यूज करेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन, यहाँ पे जो है आपको ओ डब्ल्यू एस का अर्थ बताना है। A person who is one of the first to do something, यानी कोई ऐसा व्यक्ति जो किसी काम को करने में सबसे पहला व्यक्ति हो, ठीक। ऑप्शन देखते हैं, क्रिएटर यानी कि बनाने वाला, मेकर यानी कि रचने वाला, पायनियर यानी कि प्रथम अग्रदूत। तो राइट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन सी है, मैन्युफैक्चरर यानी कि उत्पादक। क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं, यहाँ पे आपको फिल इन the blank करना है। Scientists have identified fill in the blank regions that make people fill in the blank task rather than tackling them immediately. Tackling मतलब होता है किसी चीज को हैंडल करना, ठीक, उसे उसका जो है टैकल करना कि आप उसे किस प्रकार से जो है हैंडल करते हैं, ठीक, संभालते हैं उस चीज को। तो यहाँ पर जो है ऑप्शंस क्या क्या हैं, ऑप्शंस हैं आपका ऑप्शन ए आपका है माइंड, फिर prepone, head, defer, face, postpone, brain या फिर डिफर। तो यहाँ पर जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, ठीक। Scientists have identified brain region that make people defer task rather than tackling them immediately, यानी कि साइंटिस्ट जो वैज्ञानिक हैं उन्होंने कुछ ऐसे दिमाग के रीजन्स खोजे हैं, ठीक, जो हमें जो है किसी काम को टालने में ज़्यादा मशगूल बना देता है, ना कि उसे टैकल करने में, ठीक। डिफर मतलब क्या होता है, टालना, किसी काम को धीरे धीरे टालते रहना, और टैकल मतलब होता है उसी उस चीज़ पर काबू पाना, ठीक, आप उसको किस प्रकार से हैंडल करते हैं। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर नाइन, यहाँ पे आपको जो है फिर से अंडरलाइन सेक्शन को इंप्रूव करने की जरूरत है तो करें, नहीं तो फिर नो इंप्रूवमेंट ऑप्शन के साथ जाएंगे। A historian envisions a future in which humans can't be able to survive at all if they do not remain connected. आपका जो अंडरलाइन सेक्शन है can't be able to survive at all, इसे आपको इंप्रूव करना है अगर आपको लगता है कि इसमें जरूरत है तो, ठीक। तो चूंकि हम देख रहे हैं कि इस अंडरलाइन सेक्शन के बाद आपका if plus सेंटेंस जो है आपका ये प्रेजेंट इंडेफिनिट में है। If plus sentence जो आपका अगर प्रेजेंट इंडेफिनिट में है तो हम लोगों ने पढ़ा है ये जीरो कंडीशनल सेंटेंस का बन जाता है, यानी कि अगर ये part if plus present indefinite है तो कॉमा के बाद जो आने वाला पार्ट होगा वो सिंपल फ्यूचर टेंस होगा, यानी कि सब्जेक्ट प्लस will या शैल प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। तो अगर हम इस ऑप्शन के साथ जाएंगे तो राइट आंसर है हमें हमारा ऑप्शन डी है। तो अगर आपको रूल्स याद हैं तो आप आराम से अपने क्वेश्चंस को सोल्व कर सकते हैं। तो इसे हम लोगों ने अच्छे से पढ़ा है जीरो कंडीशनल को, तो अगर आपको नहीं याद है तो आपको आई बटन में इसका लिंक दे दिया जाएगा, आप जरूर देख लीजिएगा। ठीक, क्वेश्चन नंबर टेन पे आते हैं। यहाँ पे आपको एंटोनिम बताना है, यानी कि विपरीत शब्द। सिंडर, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है किसी चीज को अलग करना। सुंदर मतलब क्या होता है? किसी चीज को अलग करना। ऑप्शन देखते हैं, कंबाइन यानी कि जोड़ना, तो राइट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन ए हो गया क्योंकि ये एंटोनिम बताना है। बाकी ऑप्शन है ए संडो मतलब होता है अलग करना, ये यानी कि ये दोनों एक दूसरे के सिनोनिम है, तो याद कर लीजिएगा। अरेस्ट यानी कि गिरफ्तार करना, सरेंडर यानी कि आत्मसमर्पण कर देना। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, यहाँ पे आपको आइडेंटिफाई करना है ग्रामेटिकल एरर को। During the hair trans during hair transplantation hair follicles is transplanted from one part of the head to another where the hair is thinning. तो यहाँ पर देखिए, आप यहीं पर तुरंत आपका आप अपना आंसर चूज कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए हेयर फॉलिकल्स है, यानी कि ये जो सब्जेक्ट है ये अपना प्लूरल फॉर्म में है, ठीक, A C I S plural form में है। तो इसके बाद जो हमारा वर्ब आएगा ये प्लूरल फॉर्म में आना चाहिए, तो इसके जगह हम क्या यूज करेंगे, आर का यूज करेंगे, ठीक। तो एरर जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए में, इसके जगह हम आर का यूज करेंगे। आते हैं क्वेश्चन ट्वेल्व पे, यहाँ पे आपको रॉन्गली स्पेल चूज करना है। तो ऑप्शन देखते हैं, कॉजली यानी कि सावधानी पूर्वक, ये आपका करेक्ट स्पेल है। कंसिक्वेंटली ये आपका राइट आंसर है, ठीक। Consequently C O N S E Q U E N T L E, यानी कि क्यू यू ए जो यहाँ पर ए लिखा हुआ है इसके जगह आप ई कर लीजिएगा, इसका मतलब होता है परिणामतः, ठीक। ऑप्शन सी आपका है कंप्लीटली यानी कि पूर्णतः, कॉन्करेंटली मतलब क्या होता है समानांतर, साथ साथ। परसुएट का आपको जो है यहाँ पर सिनोनिम बताना है। परसुएट मतलब होता है किसी को राजी कर लेना, इसका आपको पर्यायवाची शब्द बताना है। मिसलीड मतलब क्या होता है किसी को गुमराह करना। आर्ग्यू यानी कि तर्क करना। स्वेड यानी कि मना कर देना। कन्विंस यानी कि राजी कर लेना, मना लेना। तो राइट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन डी है। यहाँ पे सिनोनिम पूछा गया है, परसुएट का मतलब होता है राजी करना, कन्विंस मतलब भी मना लेना, राजी कर लेना। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, यहाँ पे आपको रॉन्गली स्पेल को चूज करना है। तो इवोकेशन मतलब क्या होता है याद दिलाने वाला, ठीक, यानी कि आपको जो है आपकी चीजें याद दिलाते रहता है। एक्सकवेशन मतलब क्या होता है खुदाई। इलोकेशन यानी कि जो अच्छा बोलने वाला होता है, बोलने की कला। इवैक्यूएशन ये आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। इवैक्यूएशन का जो करेक्ट स्पेल है वो है आपका E V A C U A T I O N, यानी कि ई के जगह आप ए का यूज करिए, ठीक, ई वी ए। इवैक्यूएशन मतलब क्या होता है निकासी। क्या होता है इवैक्यूएशन मतलब निकासी, यानी कि बाहर निकालना। तो राइट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन डी है। उसके बाद हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 15 टू 19 सोल्व करने के लिए हमें जो है एक पैसेज पढ़ना होगा और उसके बेस पर हम इन फाइव क्वेश्चंस को सोल्व करेंगे। तो इसका पीडीएफ जो है आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर दे दिया जाएगा, इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है, वहां पर से ज्वाइन करके इन पीडीएफ को डाउनलोड करके आप इसे खुद से अटेम्प्ट करिएगा। ठीक, तो इसका पीडीएफ आपको डाउनलोड सॉरी यहाँ पर जो है शेयर कर दिया जाएगा टेलीग्राम चैनल पे, जैसे अपलोड करते हैं वहाँ पर हम जो है इसका पीडीएफ शेयर कर देते हैं ताकि आप लोग जो है खुद से प्रैक्टिस कर सकें। आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे। यहाँ पे आपको ग्रामेटिकल एरर को फाइंड आउट करना है। Smartphone cameras can now take pictures of near professional quality, so they have also limitations. तो यहाँ पर देखिए एरर क्या हो जाएगा, यहाँ पर जो आपका एरर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी वाले में। आप जो है सो के जगह बट का यूज करिए। अब कैसे यूज करिए ये हम समझते हैं। देखिए smartphone cameras can now take pictures, smartphone जो फोन के जो कैमराज होते हैं वो पिक्चर्स ले सकते हैं नियर प्रोफेशनल, ठीक, क्वालिटी यानी कि प्रोफेशनल क्वालिटी के आसपास। But they also have limitation, लेकिन उनके पास जो है यानी कि जो स्मार्टफोन कैमराज हैं इनमें भी लिमिटेशंस होती हैं। ठीक, तो यहाँ पर जो है लेकिन का जरूरत है, इसलिए हम बट का यूज करेंगे। सो मतलब होता है इसलिए। आते हैं क्वेश्चन नंबर 21 पे। यहाँ पे आपको आइटम का अर्थ बताना, hit the nail on the head, इसका मतलब क्या होता है, to identify the exact thing. ठीक, तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन ए, से और do something exactly right, यानी कि जो एकदम सही है उसे ही आप कहते हैं या फिर बताते हैं। क्वेश्चन नंबर 22, यहाँ पे आपको ग्रामेटिकल एरर को फाइंड आउट करना है। रिगार्डलेस ऑफ क्लास, इनकम और race, parents believe that children who are bored after school should enrolled in extra curricular activities. तो यहाँ पर जो एरर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी में। यहाँ पर जो है शुड के बाद आपका वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है, ठीक, चूंकि हम यहाँ देख रहे हैं यह वर्ब का सेकंड फॉर्म है, ठीक, तो ये जो हम देख रहे हैं कि हमारा जो सेंटेंस है ये वॉइस में चेंज है, इसलिए हम शुड के बाद जो है हम बी का यूज करेंगे। उसके बाद ये जो इनरोल्ड है इसे हम जो करती हूँ वर्ब का थर्ड फॉर्म में छोड़ देंगे। ठीक, तो यहाँ पे शुड के बाद आपको बी का यूज करना है, इनरोल्ड यहाँ पे सही है। आते हैं क्वेश्चन नंबर 23 पे। यहाँ पे फिर से आपको ग्रामेटिकल एरर को फाइंड आउट करना है। The camping site is a naturally sculpted amphitheatre that serving as the perfect spot to lay back and count the stars. तो यहाँ पर देखिए आपका जो एरर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर देखिए आपका जो <clears throat> एरर है वो है आपका दो को, ठीक, यहाँ पर जो है दो एरर्स हैं। एक तो एरर आपका <clears throat> हो गया कि सर्विंग के जगह जो है आप सर्व का यूज करें, ठीक, क्या यूज करें, सर्व्स का यूज करें। क्यों यूज करें, क्योंकि हु, विच, दैट अगर ये सेंटेंस में हो, बीच में अगर कंजंक्शन के रूप में यूज हो, तो उसके जस्ट पहले वाले सब्जेक्ट को हम देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए एम्पी थिएटर जो है सब्जेक्ट सिंगुलर है, तो वर्ब भी हम सिंगुलर फॉर्म में यूज करेंगे, यानी कि वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। तो सर्विंग के जगह जो है हम सर्व्स का यूज करेंगे, ठीक। उसके बाद जो है हम ले डाउन के जगह यहाँ पर लाई का यूज करेंगे, ठीक। ले के जगह जो है हम लाई का यूज करेंगे, लाई बैक यानी कि आराम से बैठना या फिर लेटना, ठीक। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन ए में भी, सॉरी हाँ ऑप्शन ए में भी और ऑप्शन बी में भी, ठीक। तो ये दोनों अच्छे से आप लोग याद कर लीजिएगा। <clears throat> आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पे। यहाँ पे आपको जो है क्या करना है, आइटम का अर्थ बताना है। बैक सीट ड्राइविंग, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि आप बिना किसी चीज को समझे बूझे दूसरे की बातों में टांग अड़ा देते हैं, ठीक। तो राइट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन ए है। Interfering in affairs without having knowledge, यानी किसी चीज का आपको ज्ञान नहीं है लेकिन आप जो है जाकर टांग अड़ा रहे हैं उसमें, आपको कुछ पता नहीं है फिर भी, ठीक। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, यहाँ पे आपको अंडरलाइन सेक्शन को इंप्रूव करने की जरूरत है तो करें, नहीं तो फिर नो इंप्रूवमेंट ऑप्शन के साथ जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए, the automation revolution has hit recruitment with everything from facial expressions to vocal tone now analyzed with algorithm, uh, uh, sorry, algorithms and artificial intelligence। तो यहाँ पर देखिए एनालाइज्ड बाय यहाँ पर हम यूज करेंगे, किसके द्वारा ये एनालाइज किया गया है, तो एल्गोरिदम एंड आर्टिफिशियल जो इंटेलिजेंस है उनके द्वारा ये चीज एनालाइज किया गया है। तो यहाँ पर जो है विथ के जगह हम बाय का यूज करेंगे। यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है आपका option B. Question number twenty six, यहाँ पे आपको डब्ल्यू एस का अर्थ बताना है। Open rebellion of soldiers and sailors against lawful authority, यानी कि एकदम खुलम खुला जो विद्रोह होता है सोल्जर्स का अपने मतलब कि जो लॉफुल अथॉरिटी है उनके खिलाफ, तो उसे क्या बोला जाता है, तो उसे बोला जाता है म्यूटिनी। म्यूटिनी मतलब क्या होता है, सैन्य विद्रोह। क्या होता है, सैन्य विद्रोह। तो राइट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन बी है। स्ट्राइक मतलब हो गया हड़ताल। कूप मतलब हो गया तख्ता पलट देना, जैसे कि कोई अभी मुख्यमंत्री हैं तो यहाँ पर जो है ये कुछ इनके तरफ से कुछ दूसरे पार्टियां में चले गए चले गए विधायक लोग, एमएलए, ठीक। तो वहां पर जो है ये क्या हो गया, उनका तख्ता पलट हो गया। तो ये कूप मतलब होता है तख्ता पलट होना। प्रोटेस्ट यानी कि विरोध, ठीक। आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन पे। यहाँ पे आपको एंटोनिम का अर्थ बताना है वोलिशन का। वोलिशन मतलब होता है इच्छा शक्ति। क्या होता है, इच्छा शक्ति। अब इसका विपरीत बताना है आपको। बिलफुल यानी कि जानबूझकर, वायलेंस यानी कि हिंसा, डिस्पोजिशन यानी कि स्वभाव प्रवृत्ति आपका जैसा है, कंपल्सन यानी कि विवशता या फिर बाधा, तो मतलब कि किसी को बाधित करना। तो राइट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन डी है। एक है कोई इच्छा से कर रहा है और एक जो है आप किसी को जबरदस्ती उससे करा रहे हैं, व्यवस्था पूर्वक करवा रहे हैं, ठीक। तो ये दोनों एक दूसरे के विपरीत हो गए।
क्वेश्चन नंबर 28, यहाँ पे आपको सिनोनिम बताना है, यानी कि पर्यायवाची शब्द हार्डशिप का। इसका मतलब क्या होता है? कष्ट। अब इसका सिनोनिम बताना है। मिस्ट्री यानी कि रहस्य, माइजरी यानी कि दुख या फिर कष्ट। तो राइट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन बी है, डिफिकल्ट यानी कठिन, प्राइवेसी यानी कि निजता, एकांत। क्वेश्चन नंबर 29, यहाँ पे आपको आइटम का अर्थ बताना है, a wolf in sheep's clothing. इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब कि कोई ऐसा व्यक्ति जो दिखावा कर रहा है कि हम अच्छे हैं लेकिन वो जो है आपके लिए खतरनाक है, ठीक। यानी कोई अच्छा व्यक्ति, एक ऐसा व्यक्ति जो दिखावा कर रहा है कि हम आपके लिए अच्छे हैं लेकिन वो अंदर से आपके लिए गलत ही सोचता है, आपको हार्म करने के लिए सोचता है, अब खतरनाक है वो, ठीक। तो राइट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन ए है, a dangerous person pretending to be harmless. Question number 30, यहाँ पे आपको जो है सिनोनिम का अर्थ बताना है इनडिस्टिंग्विशेबल का। इसका मतलब होता है पृथक विचार न करने योग्य, यानी कि अलग अलग चीजों को न करने योग्य, ठीक। मतलब कि आप जो है सभी को एक बराबर लेकर चलते हैं, पृथक नहीं सोचते हैं, ठीक। ऑप्शंस हैं कंपेरेबल यानी कि तुलनीय, प्रोफाउंड यानी कि गहन गहरा, रिफ्लेक्टिव यानी कि चिंतनशील, इक्विवेलेंट यानी कि बराबर, समझ समकक्ष। तो राइट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 31, यहाँ पे आपको डब्ल्यू एस का अर्थ बताना है, a person who knows a lot about and enjoys one of the arts और फूड ड्रिंक एटसेट्रा, यानी कोई ऐसा व्यक्ति जो एंजॉय करता है अपने आर्ट्स को, फूड को, ड्रिंक को, उससे क्या कहा जाता है? तो उसे क्या क्या कहा जाता है वो देखते हैं। तो यहाँ पर क्या हमें चूज करना है कि एक ऐसा व्यक्ति जो आर्ट्स का, फूड का, ड्रिंक को अच्छे से जानता है, उसे एंजॉय करता है, उसका विशेषज्ञ हो, क्योंकि यहाँ पर देखिए who knows a lot भी है, तो ये अच्छा जानता है उस चीज़ के बारे में। तो यहाँ पर ऑप्शंस देखते हैं, एडमायरर यानी कि प्रशंसक, एरिस्टोक्रेट यानी कि रईस, कुलीन वर्ग जिसे बोलते हैं अभिजात वर्ग, ठीक, एसेटिक यानी कि तपस्वी, कनेसीजर यानी कि विशेषज्ञ। तो राइट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 32, यहाँ पे आपको अंडरलाइन सेक्शन को इंप्रूव करने की जरूरत है तो करें, नहीं तो फिर नो ऑप्शन के साथ जाएंगे। While there is still a debate, debate यानी कि बातचीत, विमर्श, बात विमर्श हो, जो होता है, about why depression, anxiety and anxiety and suicide have stereotype among people today's ubiquitous. Ubiquitous हम आपको ऑलरेडी बता चुके हैं सिनोनिम में, अगर आपको याद है तो आप कमेंट में इसका अर्थ बताइएगा। Smartphone use plays surely a part, तो देखिए यहाँ पर एक वर्ड यूज हुआ है श्योरली, ये एडवर्ब है, ठीक। तो ये जो जब भी एडवर्ब का आप यूज करें तो वो आपने मेन हेल्पिंग वर्ब के जस्ट बात करें, ठीक। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी है, smartphone use surely plays a part, ठीक। तो यहाँ पर देखिए आपका सब्जेक्ट के जस्ट बाद जो है यहाँ पर आपका आ गया ये एडवर्ब और वर्ब के जस्ट पहले, यानी कि आपका सब्जेक्ट और वर्ब के जस्ट पहले आप इसे बीच में ही यूज करें एज एडवर्ब को, ठीक। तो राइट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन बी है। क्वेश्चन नंबर 33, यहाँ पे आपको फिल इन the blank करना है।
A photograph should fill in the blank at you and tell you loudly that something fill in the blank. तो जब भी आप फोटो क्लिक करवाते हैं तो क्या होता है, वो आप पर चिल्लाता है कि आप ऐसे खड़े रहें, ऐसे खड़े रहें, इस प्रकार से आप जो है फोटो खिंचवाएं, ये आप तरह के गलत कर रहे हैं, आप ऐसे खड़े हो जाएं, ठीक। तो यहाँ पर जो है वही बोला गया है कि photograph should shout at you, यानी कि एक फोटोग्राफर को क्या करना चाहिए कि आप पर चिल्लाना चाहिए और आपको ये बताना चाहिए कि आप किस प्रकार से गलत कर रहे हैं या फिर किस तरह से आप खड़े हैं, ऐसे रहिए, ऐसे रहिए, ठीक। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन डी। विंक का मतलब क्या होता है, झपकी लेना। स्ट्रेंज यानी कि विचित्र, लुक यानी कि देखना, स्कैरी यानी कि डरावना, लाफ यानी कि हंसना, इजी यानी कि आसान, ठीक। राइट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन डी है। क्वेश्चन नंबर 34, यहाँ पे आपको जो है अंडरलाइन सेक्शन को इंप्रूव करने की जरूरत है तो करें, नहीं तो फिर नो इंप्रूवमेंट ऑप्शन के साथ ही आएंगे। तो यहाँ पर आप सेंटेंस को पढ़िए। Amnesty International had a reputation of being a hard place to work, so the word toxic was used to describe the Amnesty work culture so far as the 1990s. तो यहाँ पर देखिए एज का यूज हुआ है, सो एज हम लोग जानते हैं सो के साथ डैट का यूज करते हैं या फिर एज या एज का यूज करते हैं। तो हम जाएंगे ऑप्शन ए के साथ। यहाँ देखिए एज का यूज, यहाँ पर भी एज का यूज। अगर हम सो का यूज करेंगे तो आगे डैट का यूज करेंगे, इसलिए गलत है, हम ऑप्शन ए के साथ जाएंगे एज और एज के साथ। क्वेश्चन नंबर 35, यहाँ पे आपको फिल इन द ब्लैंक करना है। In general earth's magnetic fill in the blank is getting weaker, leading scientists to say it will eventually flip like a bar fill in the blank flipping over. तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर है वो है आपका option D. In general earth mathematic sorry magnetic power यानी कि जो चुंबकीय जो शक्ति है इज गेटिंग वीकर, वो क्या हो रहा है, धीरे धीरे जो पृथ्वी का चुंबकीय शक्ति है वो कमजोर होता जा रहा है। लीडिंग साइंटिस्ट यानी कि जो आज के आज के जो अच्छे साइंटिस्ट हैं उनका कहना है कि इट विल इवेंचुअली फ्लिप, यानी कि वो धीरे धीरे जो है फ्लिप कर जाएगा, like a bar gymnast flipping over, जैसे कि एक बार जिम्नास्ट यानी कि जो जो जिम्नास्ट होते हैं, जो पहलवान होते हैं, जिस तरह से वो पहलवान को पटकते हैं उस प्रकार से ही ये फ्लिप हो जाएगा धीरे धीरे, ठीक। आते हैं क्वेश्चन नंबर 36 पे। यहाँ पे आपको जो है अंडरलाइन सेक्शन को इंप्रूव करने की जरूरत है तो करें, नहीं तो फिर नो इंप्रूवमेंट ऑप्शन के साथ जाएंगे। Authorities has been regular issuing, तो यहाँ पर देखिए अथॉरिटीज है आपका सब्जेक्ट प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल यानी कि हैज की जगह हम हैव को यूज करेंगे। तो यहाँ पर जो है हम जाएंगे ऑप्शन डी के साथ, ठीक। यहाँ पर देखिए ये जो है रेगुलरली आपका एडवर्ब हो गया, तभी हम लोगों ने क्या सीखा, सब्जेक्ट के बाद जो है आपका मेन वर्ब के पहले जस्ट हम लोग ये यूज करते हैं, तो रेगुलरली यहाँ पर देखिए हम लोग यूज कर लिए ऑप्शन डी के साथ यहाँ पर जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 37, यहाँ पे आपको जो है आइटम का अर्थ बताना है, carry a chip on one shoulder, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कि आप जो है अपने मन में किसी के प्रति ईर्ष्या, वैर, क्रोध रखे हुए हैं, ठीक। तो राइट आंसर जो है यहाँ पे आपका ऑप्शन ए है, entertaining a grudge over a past event, यानी कि आप किसी पिछले मतलब कि बीते हुए चीज़ों पर जो है आप बहुत ही किसी पर क्रोध रखे हुए हैं, ठीक, ग्रूज रखे हुए हैं। तो राइट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन ए है। ग्रज मतलब होता है किसी पर क्रोधित रहना। देखते हैं क्वेश्चन नंबर 38, यहाँ पे आपको जो है ओ डब्ल्यू एस का अर्थ बताना है, a mode of behaviour और way of thought peculiar to an individual, यानी कि कोई अलग सोच या फिर अलग विचार, मतलब कि आप जो है एकदम अलग प्रकार से ही जो है किसी चीज को सोचते हैं, ठीक, तो उसे क्या कहा जाता है, मतलब कि आपका जो है एक अनोखा सोचने का तरीका है, ठीक। तो यहाँ पर ऑप्शन देखते हैं, सिंगुलर यानी कि एकलौता, ठीक, एकदम सिंगल पीस। साइनिकल यानी कि निंदक, जो आप हमेशा आपकी निंदा करने की बात करता है। आइडियोसिंक्रेटिक, इसका मतलब क्या होता है, विशेष प्रवृत्ति का, ठीक। तो राइट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन डी है। पेकुलर मतलब भी यहाँ पर ये वर्ड से भी आप अपना राइट आंसर ऑप्शन सी के साथ जा सकते थे। पेकुलर मतलब भी होता है अनोखा या फिर विचित्र। आइडियोटिक यानी कि मूर्खतापूर्ण। क्वेश्चन नंबर 39, यहाँ पे आपको रॉन्गली स्पेल्ड को चूज करना है। एग्जीक्यूटिव मतलब क्या होता है, शासनात्मक। एक्सटेंशन यानी कि विस्तार। एग्जीक्यूशन यानी कि क्रियान्वयन करना। एक्सकर्सन मतलब कि सैर करना। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन बी। एक्सटेंशन में E X T E N S I O N extension, यहाँ पे ई को रिमूव कर दीजिए एक्स के बाद, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा, मतलब करेक्ट स्पेल हो जाएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर 40 पे यहाँ पे आपको डब्ल्यू एस का अर्थ बताना है। A transport vehicle for conveying the coffin at a funeral, coffin at a funeral यानी कि कोई ऐसा गाड़ी जो जब किसी की मृत्यु होती है तो वहां पर जो वो कॉफिन ले जाता है, जो ये बॉक्स ले जाया जाता है, उसे क्या कहा जाता है। ऑप्शन देखते हैं, एम्बुलेंस हो गया आपका, वियर मतलब कि ताबूत, हेयर से यानी कि सबयान, तो राइट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन सी है, वैन यानी कि गाड़ी। क्वेश्चन नंबर 41 में आपको आपको अर्थ बताना है एंटोनिम का, ओपेक का। एंटोनिम यानी कि विपरीत, ओपेक यानी कि अपारदर्शी। अब इसका विपरीत क्या होगा, ऑप्शन देखते हैं। एब्जॉर्बेंट यानी कि शोषक मतलब कि जो सोख लेता है चीजों को, डल यानी कि धीमा मंद, पोरस यानी कि छिद्रपूर्ण यानी कि जिसमें छेद हो, ट्रांसपेरेंट यानी कि पारदर्शी। तो राइट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन डी है, एक अपारदर्शी एक पारदर्शी है। क्वेश्चन 43 यहाँ पे आपको रॉन्गली स्पेल्ड को चूज करना है। नेगेटिविटी, नेगेटिविटी मतलब क्या होता है, नकारात्मकता, ठीक, ये आपका करेक्ट स्पेल्ड है। निगेशन मतलब क्या होता है, मुकर जाना अपनी बातों से। निगोशिएशन ये आपका करेक्ट स्पेल्ड नहीं है यानी कि रॉन्ग स्पेल्ड है। राइट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन सी है। Negotiation, N E G O T I, negotiation, T I A T I O N, यानी कि ये जो ए आई है इसे आप इंटरचेंज कर दीजिए, टी के बाद आई उसके बाद A T I O N. Negotiation मतलब क्या होता है, मेल भाव करना, मोल भाव करना, और नेविगेशन मतलब क्या होता है, नौ परिवहन। राइट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन सी। क्वेश्चन 44 यहाँ पे आपको जो है रॉन्ग स्पेल्ड को चूज करना है फिर से। काउंसलर मतलब क्या होता है, संवादक, ठीक, यानी कि जो संवाद करता है। <clears throat> उसके बाद आपका है ऑप्शन बी कंसोलेशन यानी कि संतावना देना। कनकमिटेंट इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है सहवर्ती यानी कि जो साथ में रहता है। कंसलिएशन यानी कि अच्छा संबंध रखना यानी कि समझौता करना। तो कंसलिएशन का जो आपका करेक्ट स्पेल्ट है वो है आपका C O N C I L A T I O N, यानी कि डबल एल के जगह हम सिंगल एल का यूज करेंगे। कंसलिएशन यानी कि समझौता, ठीक।
क्या होता है कंसिलिएशन मतलब समझौता, ठीक। राइट आंसर है आपको ऑप्शन डी। क्वेश्चन 45 यहाँ पे आपको सिनोनिम बताना है डिसर्न का, इसका मतलब क्या होता है पहचानना किसी को। तो ऑप्शन देखते हैं, डिस्क्रिमिनेट यानी कि भेदभाव करना, कंट्रोल यानी कि नियंत्रण करना, रेगुलेट यानी कि नियमित करना, एनालाइज यानी किसी चीज का विश्लेषण करना, समझना। तो राइट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन डी हो जाएगा सिनोनिम के रूप में। यहाँ पर लगता है एक क्वेश्चन बच गया, हाँ क्वेश्चन 42 में यहाँ पे आपको फिल इन द ब्लैंक करना है, ठीक। Earth's north magnetic fill in the blank has been drifting so fast in the last few decades that scientists say that past estimates are no longer accurate enough for precise fill in the blank. तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर है वो है आपका option C, earth north magnetic pole, यानी कि जो पृथ्वी का जो उत्तरी मैग्नेटिक पोल है, जो ध्रुव है, हैज बीन ड्रिफ्टिंग यानी कि धीरे धीरे वो नीचे होता जा रहा है, सो फास्ट यानी कि बहुत ही तेजी से, in the last few decades यानी कि पिछले कुछ दशकों में, दैट जो वैज्ञानिक हैं वो कहते हैं कि जो पास्ट एस्टिमेट जो हैं हमारे आर नो लॉन्गर एक्यूरेट यानी कि अब वो सही नहीं रहे फॉर प्रिसाइज नेविगेशन, यानी कि अब जो है हम अच्छे से नेविगेट उस चीज़ को नहीं कर सकते हैं, अच्छे से उस चीज़ को नहीं समझ सकते हैं, पहचान नहीं सकते हैं, ठीक। आते हैं क्वेश्चन वो 46 टू 50 पे, यहाँ पे आपको एक पैसेज दिया गया और इसे फिल करना है। It was a crime of passion, यानी कि यह जो है crime of passion of such disfiguring violence, यानी कि पहले जो है एक ऐसा क्राइम था जहाँ पे जो है बहुत ही ज़्यादा हिंसा होती थी। That Victorian London was left scandalised, जो विक्टोरियन लंदन था वो स्कैंडलाइज्ड छोड़ दिया गया था। स्कैंडलाइज्ड मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि अपमानित करना होता है या फिर गुस्से में भी होता है, गुस्से में होना, ठीक। इन नवंबर 1865 यानी कि नवंबर 1865 में Felix Decon a young lithographer who had, Felix Decon जो एक लिथोग्राफर थे, ठीक, who had fallen for, यहाँ पर देखिए हैड तो उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म, तो हम जाएंगे ऑप्शन बी के साथ, who had fallen for a married woman, यानी कि जो है एक मैरिड वुमेन के प्यार में फंस गए थे, सारा एंड पीकॉक, जिनका नाम क्या था, Sarah and Peacock was attacked, was attacked in the street, जिन पर जो है अटैक किया गया था गली में। His assailant was not her husband, उसका जो असैलेंट मतलब क्या होता है, जो आक्रमण करता है, जो उस पर आक्रमण करने वाला था उसका पति नहीं था, बट अनदर मैन, लेकिन कोई दूसरा व्यक्ति था, अ डेंटिस्ट, एक दांत विशेषज्ञ, who was equally smitten with Mrs Peacock. Smitten मतलब क्या होता है, पीटा गया, ठीक, जो कि मिसेस पीकॉक के साथ पीटा गया था, and therefore was Deacon as a, आपका यहाँ पर राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, राइवल यानी कि प्रतिद्वंदी, और जिसे जो है डिकॉन के प्रतिद्वंदी के रूप में देखा गया था, ठीक। तो यहाँ पर आपका रिवेल राइट आंसर है। तो ये है सेट नंबर 12 का डिटेल में सॉल्यूशन। आई होप आपको हर एक क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो समझाने का तरीका अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करिएगा, लेसन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए अपने स्टडी ग्रुप्स में, ताकि और भी जो लोग हैं इसे देखें, समझे, सीखें और हमारे से जुड़ें। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आपके पास नोटिफिकेशन जाता रहे, आप अपडेट होते रहें। और टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया गया है। मिलते हैं आगे के लेसन में। Thank you.